I hope you guys have read the question <clears throat> and tried it on your own. नहीं किया तो आप वीडियो पॉज करके पहले ट्राई कीजिए। बोला है Navjivan Express which goes from Ahmedabad to Ahmedabad to Chennai leaves Ahmedabad at 6:30, travels at a constant speed of 50, which is, uh, towards Baroda. Okay, ये अहमदाबाद है और ये बड़ौदा है, इनके बीच का डिस्टेंस बताया गया है 100 किलोमीटर। और इधर से अहमदाबाद से ट्रेन निकली है at 6:30 with a speed of 50 kilometre per hour. At 7 AM the Howrah Ahmedabad Express leaves for Ahmedabad from Baroda at constant speed of 40. एक दूसरी ट्रेन यहाँ से बड़ौदा से अहमदाबाद के लिए निकल रही है। कितने बजे निकल रही है? 7 बजे। किस स्पीड से? तो 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। At 7:30 Mister Shah the control officer realizes that both the trains are on the same track. वो 7:30 बजे उन्हें पता चला कि both trains are on the same track. अब 7:30 बजे तक क्या हुआ होगा? तो इधर से एक ट्रेन 6:30 को ऑलरेडी निकल चुकी है, 7:30 की हम बात कर रहे हैं, तो एक घंटे में ये ट्रेन इधर से 50 किलोमीटर ऑलरेडी आगे आया होगा क्योंकि इसका 50 का स्पीड था। और इधर से ट्रेन 7 बजे निकली है 40 की स्पीड से, 7:30 बजे की बात कर रहे हैं, मतलब आधे घंटे में 40 किलोमीटर पर आवर, एक आवर में 40 ट्रैवल कर सकती है, तो आधे आवर में ये भी इधर से 20 आगे आ गया होगा। मतलब जब उन्हें पता चला कि दोनों ट्रेन सेम ट्रैक पे है, तो इस 100 में से इधर से 50 और इधर से 20, 70 किलोमीटर का डिस्टेंस तो ऑलरेडी खत्म हो चुका है। That means जब उन्हें पता चला कि दोनों ट्रेन सेम ट्रैक पे है, उस वक्त दो ट्रेन में सिर्फ 30 किलोमीटर का डिस्टेंस है। Now they are asking how much time does Mister Shah have to avoid the accident. अब आप देखोगे तो एट 7:30 दो ट्रेन्स के बीच में डिस्टेंस जो है वो 30 किलोमीटर का है, और वो इधर से एक ट्रेन 50 आ रही है और इधर से एक ट्रेन 40 की स्पीड से आ रही है, तो हर आर में उनके बीच का डिस्टेंस इधर से 50 और इधर से 90, opposite direction towards each other is opposite direction, this is going here, this is going here, so per hour उनके बीच का डिस्टेंस 50 प्लस 40 90 की एवरेज, सॉरी 90 की रिलेटिव स्पीड से कम हो रहा है। तो 90 की स्पीड से अगर वो कम हो रहा है तो 30 का डिस्टेंस 90 की स्पीड से खत्म होने में, इसका मतलब एक्सीडेंट को ऑकर करने में 30 बाय 90 वन थर्ड आवर या फिर वन थर्ड इंटू 60 मिनट में कन्वर्ट करेंगे तो मतलब 20 मिनट्स का उनके पास टाइम है। तो आंसर आएगा 20 मिनट्स।